So hey guys, you most welcome to your own YouTube channel Nikhil Classes. This is your Nikhil sir back with another video lecture. और बहुत ज़्यादा टाइम से चल रहा था आप लोग के बीच में कि सर वीडियोस आप नहीं डाल रहे हैं, काफ़ी टाइम से कह रहे थे वीडियो के लिए, बट अब नहीं डाल रहे हैं, तो कंटिन्यूसली वीडियोस आपकी स्टार्ट हो गई हैं। और यस, पहले तो आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं कि आप लोग क्लास एट्थ के बाद class 9th में हमारे साथ आ गए हो। और क्लास एट्थ से class 9th ना सिर्फ आप आए हो बल्कि एकदम धूमधाम से अच्छे मार्क्स के साथ आए हो। बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, बहुत सारे बच्चों ने कमेंट्स किए, बहुत सारे बच्चों ने मुझे स्क्रीनशॉट्स भेजे अपने रिजल्ट के, फ़ोटो क्लिक करके भेजा। और मैं आपको बता दूं, मुझे बहुत अच्छा लगा। मेरे पास लगभग 100 या 150 रिजल्ट्स आए होंगे, जिसमें कि 90% बच्चे ऐसे हैं जिनका 90% से ज़्यादा स्कोर उन्होंने किया है। और लिटरली ये एक टीचर के लिए इससे अच्छी, इससे गर्व की बात और नहीं हो सकती जब आपके पढ़ाए हुए बच्चे आगे बढ़ने लगते हैं। और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि आप सब ही काफ़ी अच्छा किए हैं, तो उसके लिए आप लोगों को दिल से बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं, बहुत ढेर सारी बधाई। जो लोग मुझसे क्लास 8 से जुड़े हैं उन्हें पता है कि मैं चीज़ों को किस तरीके से पढ़ाता हूँ, एक एक क्वेश्चन को सॉल्व कराता हूँ। Class 9th में भी हम इसी तरीके से स्टार्ट कर रहे हैं और class 9th में भी आपको एक एक क्वेश्चन एक एक चैप्टर के साथ कंप्लीट कराया जाएगा। अब देखिए, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर आप Selina Concise से पढ़ाइए, तो बहुत सारे कह रहे हैं सर आप Op Malhotra से पढ़ाइए, तो बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर आप ML Aggarwal से पढ़ाइए। आज इस वीडियो वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आखिर डिफरेंस क्या है इन सारे बुक में। कोई कह रहा है डिस्कवरी मैथ से पढ़ाइए, तो इन सारे बुक्स के अंदर क्या क्या डिफरेंसेस हैं, आज इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम तीन बुक्स की बात करेंगे। पहला Op Malhotra जो कि S. Chand का है। मैंने कुछ टाइम पहले वोटिंग के लिए एक पोल डाला हुआ था जिसमें कि लगभग 500 अराउंड वोट्स आए हैं, जिसमें से कि 75% से ज़्यादा बच्चों ने वोट किया है S. Chand यानी Op Malhotra के लिए। तो अब काफ़ी बच्चों के दिमाग में ये आया कि सर क्या आप केवल Op Malhotra से ही पढ़ाएंगे, फिर हम लोग का क्या होगा। तो बच्चों मैं आपको बता दूं, पहले मैं आपको बताऊं कि किस तरीके से पढ़ाऊंगा, फिर मैं इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करूंगा। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि हम आपको जैसे पढ़ाते आ रहे थे वैसे ही पढ़ाएंगे। आपको पता है कि मैं आप लोगों को जब भी कोई भी चैप्टर स्टार्ट करता हूं तो उसका इंट्रोडक्शन वीडियो ज़रूर बनाता हूं। तो इंट्रोडक्शन वीडियो में मैं आपको उस पूरे चैप्टर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो हर एक चीज़ बता देता हूँ। तो आप तो केवल एक बुक पढ़ रहे हो, या तो Op Malhotra, या तो ML Aggarwal, या तो सेलिना, या तो डिस्कवरी, या तो क्रिश्चियन पब्लिकेशन, बट आपके निखिल सर यानी कि मैं सारे ही बुक्स को ले करके कलेक्ट करके बैठा हुआ हूँ और मैं सब में देख रहा हूँ कि आखिर चेंजेस क्या क्या हैं, डिफरेंसेस क्या क्या हैं। वहाँ पर जाकर के मैंने एक चीज़ पाया कि आपके जो चैप्टर्स हैं वो सेम है, चैप्टर नेम भी सेम है, इवन कंटेंट्स भी सेम है। तो डिफरेंट क्या है? डिफरेंट ये है कि आपके जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस थोड़े से चेंज हैं, मेथड सब कुछ सेम है बट क्वेश्चंस चेंज हैं आपके, है ना। तो उसके लिए परेशान नहीं होना है। अब ये हो रहा है कि सर आप पढ़ाएंगे कैसे, तो या फिर किस बुक को पढ़ाएंगे, तो मैं आपको बता दूं जो इंट्रोडक्शन वीडियो मैं डालता हूँ जैसे मान लेते हैं फर्स्ट चैप्टर आपका रेशनल एंड इरेशनल नंबर्स, यही Op Malhotra में भी है, यही आपके ML Aggarwal में भी है, यही आपके सेलिना में भी है। जैसा मैंने बोला कि आज तीन बुक से रिलेटेड बात करेंगे तो इसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो तीनों का जो फर्स्ट चैप्टर है वो आपका रेशनल एंड इरेशनल नंबर है। तो जो नेक्स्ट वीडियो हमारी आएगी उसमें मैं आपको पूरा डिटेल में सारी चीज़ों को बताऊंगा कि रेशनल एंड इरेशनल नंबर होते क्या हैं, और आप में चाहे तीन एक्सरसाइज दी हो, चाहे चार एक्सरसाइज दी हो, चाहे पांच एक्सरसाइज दी हो, या फिर केवल दो ही एक्सरसाइज दी हो, उन सब में कौन कौन से कंसेप्ट्स, कौन कौन से मेथड्स पूछे गए हैं, वो सारी ही चीज़ें मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा। जहां तक रही बात बाबू क्वेश्चंस को सॉल्व कराने की, तो देखिए हम कैसे करेंगे। पहले हम क्या करेंगे, जैसे रेशनल नंबर मैंने उठाया तो एक इंट्रोडक्शन वीडियो बना दिया, तो वो चाहे आप किसी भी बुक से पढ़ रहे हो, वो इंट्रोडक्शन वीडियो आप सब के लिए इंपॉर्टेंट होगा। हम मान लेते हैं कोई सेलिना की बुक पढ़ रहा है, कोई Op Malhotra की बुक पढ़ रहा है। मैंने स्टार्ट करा है Op Malhotra की बुक के क्वेश्चंस को सॉल्व कराना। जैसे एक एक्सरसाइज में मान लेते हैं कि पाँच क्वेश्चन हैं, छः क्वेश्चन हैं, सात क्वेश्चन हैं, वो क्वेश्चन हमने किया। दूसरा और तीसरा एक्सरसाइज को भी हमने सॉल्व किया। तो ML Aggarwal और आपके जो Selina Concise या बाकी पब्लिकेशंस के स्टूडेंट्स होंगे वो पहले क्या करेंगे, आप सब लोग पहले तो एग्जाम्पल सॉल्व करो। एग्जाम्पल सॉल्व करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके स्कूल में, आपके एग्जाम में एग्जाम्पल से भी क्वेश्चंस आते हैं। तो आप लोग पहले एग्जाम्पल्स को सॉल्व करो और उसके अकॉर्डिंग ही जो भी बुक का मैं वीडियो यहाँ पर बना रहा हूँ उस पूरे वीडियो लेक्चर को आप देखो और देखने के बाद कंसेप्ट समझो कि आखिर किस कंसेप्ट पे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं और आप खुद से ट्राई करिए आपके बुक के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, ठीक। और आप जब करोगे तो चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आएंगी और आप अच्छे तरीके से कर भी पाओगे। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट हो रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ। जैसे मान लो कि मैं Op Malhotra की बुक्स अगर पढ़ा रहा हूँ, ठीक, तो उसको तो मैं सॉल्व कराऊंगा ही कराऊंगा। और आपका जो यूनिट टेस्ट फर्स्ट होने वाला है वो यूनिट टेस्ट फर्स्ट तो आप लोगों का होगा ही, तो इसको लेकर के परेशान मत हो। यूनिट टेस्ट फर्स्ट में आप लोग के जो भी टॉपिक्स आ रहे होंगे वो सारे ही टॉपिक्स पहले मैं Op Malhotra के ख़त्म करूँगा। बाकी क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व करते रहिए। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि आप क्वेश्चंस पूछोगे मैं नहीं बताऊंगा। आपके जो भी क्वेश्चंस हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, जो कि मेरा व्हाट्सअप नंबर भी होगा, तो वहां से आप मुझे किसी भी बुक से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो कि सर मुझे एक क्वेश्चन नहीं आ रहा है, तो सर मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा आपके लिए। अब आप कहोगे कि सर आप इस जिस तरीके से बात करें उस तरीके से केवल एक चीज़ समझ में आ रहा है कि आप केवल Op Malhotra का ही सॉल्व कराएंगे। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Op Malhotra जैसे ही मैं यूनिट फर्स्ट, आपका यूनिट फर्स्ट जब भी होने वाला होगा उससे पहले मैं कंप्लीट कर दूंगा। इसके बाद हम ML Aggarwal को सॉल्व करेंगे और एक साल के अंदर मैं आपकी सारी बुक्स के जो भी क्वेश्चंस होंगे उसको सॉल्व करके ख़त्म कर दूंगा। आ रही बात समझ में? और हाँ, एक चीज़ याद रखिएगा, जैसे मैं बाकी क्लास एट्थ में S. Chand के एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करा रहा था, वैसे ही यहाँ पर आपको सारे वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, तो परेशान मत होइए, बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे क्लास एट्थ में हमने काफ़ी अच्छा किया था, रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा किया आप लोगों ने, सेम वैसे ही class 9th में भी हम करेंगे और इन सारे बुक्स को भी कवर करेंगे। अब हम बात करेंगे डिफरेंसेस के बीच में कि आखिर क्या-क्या डिफरेंसेस हैं ML Aggarwal, Op Malhotra और Selina Concise के बीच में।
तो आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा Op Malhotra का पूरा कंटेंट, जिसमें देखिए चैप्टर वन है आपका रेशनल एंड इरेशनल नंबर। फिर उसके बगल में आप देखें कि आपको दिख रहा होगा ML Aggarwal का पहला चैप्टर, जो ML Aggarwal का पहला चैप्टर है वो आपका भी सेम है rational and irrational number. Second की बात करें तो सेकंड यूनिट आपका S Chand publication Op Malhotra में है कंपाउंड इंटरेस्ट, तो सेम वही ML Aggarwal में भी सेकंड आपका क्या है, कंपाउंड इंटरेस्ट है। थर्ड चैप्टर की बात करें तो Op Malhotra में आपका है एक्सपेंशन, और सेम वही आपका किस में है, ML Aggarwal में भी है। फिर आप देखते जाइए आप लोग, फोर्थ चैप्टर आपका फैक्टराइजेशन है, फिफ्थ चैप्टर आपका simultaneous linear equations in two variables हैं। फिर आपका इंडिसेज या एक्सपोनेंट्स, ये नया चैप्टर है और इंडिसेज और एक्सपोनेंट्स क्या होते हैं इसके बारे में मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा और बहुत ही अच्छा चैप्टर है। फिर जो नेक्स्ट चैप्टर आता है आपका वो है लॉगेरिथम्स। लॉग आपके लिए बिल्कुल ही नया होगा, बट परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लॉग के एक एक क्वेश्चन को एकदम डिटेल में काफ़ी अच्छे तरीके से सॉल्व करेंगे और यकीन मानिए सबसे ईजी चैप्टर आपको यही लगने वाला है। नेक्स्ट जो आपका यूनिट फोर है ज्योमेट्री में, ये चैप्टर जो एट है ट्रायंगल से आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ट्रायंगल से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं और आपको इस चैप्टर को समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, बट डोंट वरी, मैं पढ़ाऊंगा तो आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। नाइन चैप्टर आपका है बच्चों mid point and intercept theorems. तो mid points and intercept theorems जो है आपका ये क्या होता है, कैसे हम निकालेंगे, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। टेंथ आपका पाइथागोरस थ्योरम। आप सब लोगों को पता है कि पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, तो आप कहोगे कि sir hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square. तो जी हाँ, यही आपका होता है, बट आपको जानना ये ज़रूरी है कि इसके जो क्वेश्चंस आएंगे वो किस तरीके से आएंगे और कैसे हम सॉल्व करेंगे। इसको देखिए हम लोग सॉल्व करने के लिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं। पूरे मैथमेटिक्स के अंदर केवल छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं, उन सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है। जैसे पहला sine theta, cos theta, tan theta, फिर इसका अपोजिट होता है cot theta, sec theta, cosec theta. ठीक, तो ये किस तरीके से आ रहा है, किस तरीके से ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को हम पढ़ेंगे, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, टेन नाइन्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, तो ये सब हम बात करेंगे और एकदम ईजी वे में डिटेल्ड में आपको पूरा सॉल्यूशन दूंगा और बताऊंगा कि किस तरीके से इसको हम सॉल्व करेंगे। फिर आपका जो चैप्टर है बच्चा वो है रेक्टिलीनियर फिगर्स। रेक्टिलीनियर फिगर्स क्या है, कैसे वो हम सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट आपका चैप्टर है बच्चा एरिया थ्योरम्स, और एरिया थ्योरम्स को हम लोग किस तरीके से सॉल्व करेंगे। एरिया के बारे में आपने पढ़ा ही होगा, अब एरिया थ्योरम क्या होता है ये आपके लिए नई चीज़ होगी। चैप्टर थर्टीन आपका सर्कल्स है, और आपने क्लास एट्थ में चैप्टर ट्वेंटी फोर सर्कल्स पढ़ा होगा, तो जो आपका चैप्टर ट्वेंटी फोर आपने क्लास एट्थ में सर्कल्स पढ़ा है वही आपको थर्टीन में पढ़ना है, बस क्वेश्चन के कुछ नंबर्स जो हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे, तो उसको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। फोर्टीन चैप्टर आपका statistics, introduction, data and frequency distribution. पहले मैं आपको बता दूं कि क्लास एट्थ में आपने टोटल थर्टी चैप्टर्स पढ़े थे, बट आपको class 9th में केवल ट्वेंटी चैप्टर्स ही पढ़ने हैं। ठीक, तो statistics, introduction, data and frequency distribution जो है ये आपने क्लास एट्थ में पढ़ा था, डाटा हैंडलिंग के रूप में, प्रोबेबिलिटी के रूप में और स्टैटिस्टिक्स के रूप में, ये आपने पढ़ा है। Class 9th में हम ये पढ़ेंगे। चैप्टर फिफ्टीन आपका mean, median and frequency polygon, सबसे ईजी चैप्टर है, ईजीएस्ट चैप्टर कह सकते हैं इसको।
फिर यूनिट सिक्स आपका मेंसुरेशन आता है। मेंसुरेशन में आपका सिक्सटीन चैप्टर है एरिया ऑफ प्लेन फिगर्स, यानी प्लेन फिगर्स होगा, उस प्लेन फिगर को हम लोग एरिया के बारे में पढ़ेंगे कि आखिर एरिया कैसे फाइंड करते हैं हम प्लेन फिगर्स का। फिर चैप्टर सेवनटीन आता है आपका circle circumference and area. Chapter thirteen में आप कहोगे कि सर चैप्टर थर्टीन में भी सर्कल, चैप्टर सेवनटीन में भी सर्कल, ये कौन सा बात है? तो आपको बता दूँ चैप्टर थर्टीन में जो सर्कल है उसको आपको नॉर्मल चीज़ों के बारे में पढ़ना है, जैसे पेरीमीटर निकालना, एरिया निकालना। बट अब ये जो सेवनटीन चैप्टर, इसमें क्या करना है, आपको एरिया के साथ साथ सरकमफेरेंस भी निकालना बताया जाएगा। सरकमफेरेंस क्या होता है, तो एरिया का, सॉरी जो सर्कल होता है उसका जो पूरा लेंथ होता है उसको हम लोग पेरीमीटर, सॉरी उसको हम लोग सरकमफेरेंस बोलते हैं, और अंदर के जो भी पार्ट होते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एरिया बोलते हैं। तो दो सर्कल दिया होगा, उसके बीच का आपसे एरिया पूछ सकता है इसमें। तो ये हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर सेवनटीन में। चैप्टर एटीन जो आपका वो है surface area and volume of three D solids. Three D का मतलब होता है थ्री डायमेंशन, और सरफेस एरिया और वॉल्यूम क्या होता है तो उसके बारे में पढ़ेंगे। सॉलिड्स है तो सॉलिड में आपका क्यूब भी हो सकता है, क्यूबॉइड भी हो सकता है, स्क्वायर भी हो सकता है, रेक्टेंगल भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें हम चैप्टर एटीन में पढ़ेंगे। नाइनटीन चैप्टर आपका ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो, जैसा मैंने बताया टोटल छः ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज होते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम पढ़ते टाइम में हमें पढ़ना और चैप्टर नाइनटीन में भी इसको पढ़ना है। बट आप परेशान ना हो, मैं आपको पहले जो आपको पढ़ाऊंगा पाइथागोरस थ्योरम उसमें भी मैं आपको इसके बारे में एकदम डिटेलिंग काफ़ी अच्छे तरीके से कर दूंगा, ताकि चैप्टर नाइनटीन में जाकर के आपको प्रॉब्लम ना हो। और इन दोनों ही बुक्स में Op Malhotra और ML Aggarwal में जो लास्ट चैप्टर है बच्चों वो आपका coordinate and graphs of simultaneous linear equations, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि चलो भैया, अच्छा आप ये बताइए सर कि चलो S. Chand यानी Op Malhotra और ML Aggarwal तो हो गया, अब आप मुझे ये बता दीजिए कि जो हमारा Selina Concise है तो Selina Concise में कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं भाई, कितने चैप्टर्स हैं आप ये भी बता दो। तो Selina Concise की अगर मैं बात कर दूँ बच्चों तो यहाँ पर आपके जो चैप्टर्स हैं वो टोटल हैं ट्वेंटी एट। तो आप कहोगे सर ट्वेंटी एट चैप्टर्स कहाँ से आया, तो अभी मैं आपको एक छोटा सा चीज़ बता रहा हूँ, आप वो समझ जाओ। फर्स्ट चैप्टर आपका rational_irrational_numbers है, सेम है। सेकंड आपका कंपाउंड इंटरेस्ट है, ब्रैकेट में दिया विदाउट यूजिंग फार्मूला, यानी कि आपका जो चैप्टर टू दिया हुआ है Op Malhotra में और ML Aggarwal में, उसमें क्या किया गया है, केवल कंपाउंड इंटरेस्ट दिया गया है, उसमें आपको सॉल्व फार्मूले से भी सॉल्व करना बताया गया है एक एक्सरसाइज में, एक एक्सरसाइज में विदाउट फार्मूला भी बताया गया। बट यहाँ पर इन्होंने क्या किया है, विदाउट यूजिंग फार्मूला एक चैप्टर बना दिया है टू, फिर चैप्टर थ्री इन्होंने बता दिया है यूजिंग फार्मूला, यानी कि फार्मूले का यूज़ करके कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दो चैप्टर ऐसे बढ़ गया। फिर फोर्थ है एक्सपेंशन, फिफ्थ है फैक्टराइजेशन, सिक्स है साइमल्टेनियस इक्वेशंस, सेवन्थ है इनका इंडिसेज है ना, सेवन्थ पे दिया है। एट में आपका दिया लॉगरिथम, नाइन में है ट्रायंगल। और देखिए ट्रायंगल में बाकी जो आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, बाकी चीज़ें होती हैं वो तो उसमें आपको पढ़ना ही है, यहाँ आपको एक अलग चैप्टर बना दिया है। तो टेंथ है आइसोसेलेस ट्रायंगल, चैप्टर अलेवन कर दिया इनइक्वालिटीज, चैप्टर ट्वेल्व कर दिया है mid point and its converse, तो वही मिड पॉइंट वाला है।
चैप्टर 13 कर दिया पाइथागोरस थ्योरम, चैप्टर 14 है रेक्टिलिनियर फिगर्स, चैप्टर 15 है कंस्ट्रक्शन ऑफ पॉलीगन्स, 16 है एरिया थ्योरम, चैप्टर 17 सर्कल्स है, 18 स्टैटिस्टिक्स है, स्टैटिस्टिक्स के बारे में दिया है, नाइनटीन्थ मीन एंड मीडियन दिया हुआ है, 20 है area and perimeter of plane figures, चलो ये भी सेम है, 21 केवल सॉलिड्स है, 22 ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज दिया हुआ है, 23 आपका trigonometrical ratios of standard angles हैं, 24 जो है आपका वो है solution of right triangles, 25 आपका है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, 26 है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, 27 है ग्राफिकल सॉल्यूशन, 28 है डिस्टेंस फार्मूला। यानी कुल मिला जुला करके यहाँ पर क्या किया हुआ है, तो एक ही चैप्टर जो आपको Op Malhotra और ML Aggarwal में पढ़ना है, आपको Selina Concise में क्या कर दिया, उसको डिवाइड कर दिया है, यानी अलग अलग चैप्टर्स में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया है, जिससे क्या हो रहा है कि आपकी चीज़ें बढ़ जा रही हैं। तो ये थे आपके डिफरेंसेस कि आपको जो Op Malhotra, ML Aggarwal, Selina Concise में क्या डिफरेंसेस है। यहाँ पर केवल डिवाइड कर दिया गया है चीज़ों को, बाकी सारी चीज़ें सेम है। तो परेशान नहीं होना कि सर Selina Concise में 28 चैप्टर्स, इसमें तो केवल 20 है, जो 28 चैप्टर्स वो भी केवल चैप्टर 20 से ही मिल करके बना हुआ है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आया होगा। और मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि केवल OP Malhotra, ML Aggarwal, Selina Concise ही नहीं, सारे क्वेश्चंस को मैं सॉल्व कराऊंगा, बस थोड़ा पेशेंस रखें और आप लोग पढ़ते रहें। वीडियो लेक्चर्स का ये फर्स्ट वीडियो था जिसमें कि मैंने आपको डिफरेंस के बारे में बताया है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर हमारा जो भी आएगा उसमें हम आपको पूरे अच्छे तरीके से डिटेल में समझाएंगे कि वह डिस्कवरी मैथ्स और आपको जो क्रिश्चियंस पब्लिकेशन है इसमें क्या डिफरेंस है, और जो इसके बाद वाला जो वीडियो आएगा उसमें हम आपका चैप्टर स्टार्ट कर देंगे सॉल्व कराना। तो परेशान मत होइए, आपके हाँ, जो भी फर्स्ट यूनिट का टेस्ट होगा उससे पहले हम सारी चीज़ों को ख़त्म कर देंगे। चलिए, उम्मीद कर रहे हैं चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, और बस वेट करिए, पढ़ते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को आप शेयर करें, क्योंकि अब Class 9th में आप आ गए हो तो Class 9th में आप कोशिश करिए कि हमारे साथ आपके और भी सारे फ्रेंड्स, बाकी लोग भी जुड़ें। और कंटेंट्स अगर आपको पसंद आते होंगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर तो ज़रूर करें आप लोग। जल्दी मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो लेक्चर के अंदर। जय हिंद।